सब्सक्राइब कीजिए S K OFFICIAL TECH को और दबाइए इस बेल के आइकॉन को ताकि आप देख सके हमारे नए वीडियो सबसे पहले। इस वीडियो में हम जानेंगे OnePlus के phone में call waiting को कैसे चालू कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको डायल पैड को ओपन करना होगा। यहाँ पर आपको ऊपर तीन डॉट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको सेटिंग पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर आपको कॉलिंग अकाउंट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको ऑपरेटर रिलेटेड सेटिंग पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर आपको एडिशनल सेटिंग पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको सिम वन पर क्लिक करना होगा। तो यहाँ पर ये लोडिंग होने में कुछ टाइम लगता है तो आपको वेट करना होगा। उसके बाद आपको ये ऑप्शन दिखेगा call waiting, तो आपको इसे चालू करना होगा। तो अभी हमने इसे चालू कर दिया है। उसके बाद ये अपडेट होने में कुछ टाइम लगता है तो आपको यहाँ पर भी कुछ टाइम वेट करना होगा। तो यहाँ पर ये चालू हो गया है। उसके बाद आपको बैक आना है। यहाँ पर आपको सिम टू पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर भी आपको call waiting को चालू करना होगा। तो अभी हमने call waiting को चालू कर दिया है। उसके बाद आपको पूरा बैक आ जाना है। तो अगली बार हम किसी से बात कर रहे होंगे, उस समय यदि कोई और हमें कॉल करेगा तो उसकी नोटिफिकेशन भी हमको phone में दिख जाएगी। तो बस इस वीडियो में इतना ही।